Is it still worthy being a doctor in India? आज से 15-20 साल पहले तक medical profession used to be regarded as one of the most prolific profession. Even in tier 1, tier 2 cities, being a doctor itself was a head turner profession. मतलब आपके घर में, आपका फैमिली में, आपका कॉलोनी में अगर एक doctor है तब बड़ा बात होता था। टीयर 3 सिटीज़ में एंड गांव में तो मतलब एक 5 किलोमीटर का रेडियस में अगर एक doctor है तब भी एक बड़ा बात होता था आज से 20 साल पहले तक। The reasons were simple. Number 1 is respect and dignity. आप जितना भी पैसा कमाते हो बीइंग ए doctor, वो इज्जत से लिया जाता है आपको। इंस्टेंटली आप सोसाइटी में कैटेगरी ए में चले जाते हो, ग्रुप ए या ग्रुप ए प्लस में चले जाते हो, डिग्निफाइड इंसान बन जाते हो आप। फॉर एग्जाम्पल, आप doctor हो और 1 लाख रुपए महीने कमाते हो और साइड बाय साइड और एक आदमी है जो कि एक स्मॉल business चलाता है, वो भी 1 लाख रुपए कमाता है, लेकिन just because you are a doctor आप सेम अर्न करते हो, लेकिन आपको ज़्यादा डिग्निटी एंड रिस्पेक्ट की नज़र में आपको देखा जाएगा। ये होना चाहिए नहीं चाहिए अलग बात है, लेकिन ये होता है, पहले होता था, अभी भी होता है। Number 2 reason was money. आज 20 साल पहले जो जनरेशन ऑफ डॉक्टर्स था वो लोग बहुत कमाता था compare to this generation. This can be a myth also, but this is a fact also, क्योंकि उस जनरेशन में उतना सैचुरेशन नहीं था। फॉर एग्जाम्पल, अभी जो लोग लेट 40s में हैं या अर्ली 50s में हैं, वो लोग मेडिकल प्रोफेशन का फाइनेंशियली मैं बोल रहा हूँ, वो लोग पीक देखा है 2000 से काइंड ऑफ 2015-16 तक। ये जो 15-17 साल का जो टेन्योर है ना, उस ज़माने में सबसे money था मार्केट में for the doctors, because patient बहुत था, पेशेंट अभी भी है, लेकिन doctor बाय प्रोफेशन जो रेशियो है उस टाइम पे कम था, इन the sense doctor कम था उस टाइम। एंड टेक्नोलॉजी वाज धीरे धीरे इवॉल्विंग ऑल्सो उस टाइम पे, लेकिन जितना doctor चाहिए था उतना नहीं था। तो आप अगर आप एवरेज भी doctor हो या मोर देन एवरेज doctor हो, आपका अर्निंग का scope in tier 1, tier 2 and tier 3 तीनों टाइप का सिटी में बहुत था। एंड business करने का एज ए मेडिकल एंटरप्रेन्योर का जो business स्टार्टअप्स होता है उसमें भी आपका अच्छा खासा स्कोप था। सो आज से 20 साल पहले अगर कोई बोलता है कि ये doctor है, ये surgeon है, ये आदमी फिजिशियन है या radiologist है, मतलब इसके बैंक में बहुत पैसा है, इसका बहुत एसेट है, ऐसे ही लिया जाता था सोसाइटी में। And number 3 was less media interaction, less media coverage. Social media या मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो उस टाइम पे उतना नहीं होता था। तो पॉजिटिव पॉइंट को थोड़ा ओवर पॉजिटिव करके दिखाना या नेगेटिव पॉइंट को ओवर नेगेटिव करके दिखाना, ये ज़माना नहीं था उस टाइम पे। मेनली नेगेटिव पॉइंट, क्योंकि आज आप यूट्यूब खोलते हो, आप इंस्टाग्राम खोलते हो या अदर टीवी खोलते हो तो देखते हो कि lots of negativities about being a doctor, the life of doctor, इतना काम होता है, पैसा कम होता है, ये वो, मतलब रोना लगा रहता है मतलब। सो मोटा मोटा बात हुआ, एक ऐसा प्रोफेशन जिसमें बहुत सारा इज्जत था, डिग्निटी था, जिसमें बहुत सारा पैसा भी था, एंड आप उतना भी मतलब सोशल मीडिया आपका पीछे पड़ा नहीं है। तो it was kind of a dream job for majority of the students back then. Now let's fast forward it to 2024। आज के ज़माने में there are lots of good things about being a doctor और lots of bad things also. Pros भी है, कॉन्स भी है। और 10 से 15 साल आपको देना पड़ेगा एक ठीक ठाक कैरियर बनाने के लिए। आप अगर एक 15-16 साल का एक स्टूडेंट हो जो doctor बनना चाहते हो, तो आपको पहले नीट यूजी का बैरियर क्रॉस करना पड़ेगा और उसमें अच्छा से जाती है सबको, मतलब ठीक ठाक डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम है वो। आप सिलेक्शन रेट भी कम है, तो पहले आप नीट यूजी क्लियर करके you get into MBBS। फिर एमबीबीएस का लाइफ उतना डिफ़िकल्ट नहीं होता है, ठीक ठाक होता है, मतलब वैसे होना चाहिए, ईजी तो नहीं बोलूँगा लेकिन ठीक ठाक होता है। हाँ, थोड़ा परसिवियरेंस चाहिए क्योंकि टेन्योर थोड़ा बड़ा होता है। 4.5 साल का आपका पढ़ाई होगा, फिर 1 साल का इंटर्नशिप होगा, फिर आपको एमबीबीएस का डिग्री दिया जाएगा। मतलब 5.5 साल टोटल लगेगा टू बिकम ए doctor. उसके बाद अगर आप काम करना शुरू करते हो, yes you can start practicing, you can join private government, वो सेटअप में आप ज्वाइन कर सकते हो एमबीबीएस डिग्री पाने के बाद। लेकिन आप देखोगे कि आपका अर्निंग रेंज वही 70-80 थाउजेंड से 1 लाख तक, उस रेंज में आप अटक जाओगे। आपको लगेगा कि भाई इतना मेहनत करके मैं इतना दूर आया, क्या वही 80,000 कमाने के लिए आया? आपका मन में आएगा और आना भी चाहिए, क्योंकि आप देखोगे कि दूसरा काउंटर पार्ट जो दूसरा प्रोफेशन में चला गया, वो लोग लाख्स में कमा रहा है, कोई करोड़ में कमा रहा है, तो आपको भी इच्छा होगा, ठीक है। तो आप क्या करते हो कि आप स्पेशलिस्ट doctor बनने के लिए आप कोशिश करते हो। उसके लिए फिर से एक बैरियर आपको क्रॉस करना पड़ेगा, जो कि मेजोरिटी ऑफ the students के लिए वो है NEET PG. Again much more difficult than the NEET UG itself. तो फिर से एक एग्जाम देके आप एमडी या एमएस में आ गया।
फिर से देखोगे कि वही 5-7 सब्जेक्ट है जो लोग पैसा कमाता है, नीचे का जो सब्जेक्ट है उतना पैसा नहीं कमाता है। मतलब पहले अगर MBBS करके 80,000 होता था या 1 लाख होता था तो 20-30 हज़ार बढ़ जाएगा या 50,000 बढ़ जाएगा, 1.5 लाख मैक्सिमम, उससे ज़्यादा आप सामने नहीं जा सकते हो for majority of the doctors. देखो 5% एक्सेप्शन होगा, उसको हम साइड में रखते हैं, ठीक है। 5% हर प्रोफेशन में बहुत अच्छा होता है और 5% एकदम मतलब उस टाइप का सी टाइप का होता है, ठीक है। तो ये 5% और ये 5% 10% को बाहर करो, बीच का जो 80-90% हो गया उसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो नीट पीजी करने के बाद आप MD MS में आते हो एंड ठीक होता है, मतलब हॉस्पिटल में काम होता है, आप काम करो, काम सीखो, लाइफ ठीक ठाक होता है। हाँ, थोड़ा ड्यूटी ज़्यादा होता है, लेकिन रेसिडेंसी में वो पैशन रहता है, वो जुनून रहता है, तो आप बहती गंगा में आप भी बह जाते हो, ठीक है। तो आपका MD या MS ख़त्म हो जाता है, तब जाके आप मार्केट में आते हो। बॉन्ड पीरियड है वो, उसमें भी एक बॉन्ड पीरियड होता है, वो अलग बात है, लेकिन उसके बाद आप मार्केट में आते हो। आपका एज हो गया मोटा मोटा मतलब 28 से 30 एज के बीच में हो गया जब आप फुल फ्लेजेड अर्निंग शुरू करते हो, एक्सेस ऑफ 6 डिजिट में बोल रहा हूँ। मतलब अभी आपके पास MBBS का डिग्री है, MD या MS का डिग्री है और आप एज ए doctor प्रैक्टिस कर रहे हो। आप देखोगे कि टीयर 1 सिटीज़ में, अब मैं एक सब्जेक्ट ले लिया, जैसे कि मैं गायनी ले लिया या सर्जरी ले लिया, ठीक है, एवरेज सब्जेक्ट में है तो उतना ऊपर भी नहीं है, उतना नीचे भी नहीं है, बीच में है, तो अर्निंग काइंड ऑफ जनरलाइज हो जाएगा, ठीक है। उसलिए मैंने no disrespect to any subject. तो आप टीयर 1 सिटीज़ में जाके, metro cities like Bombay, Delhi, Chennai, Bangalore, Kolkata, Hyderabad, इस टाइप का सिटी में आप जाओगे कि इसमें तो ज़्यादा अर्निंग नहीं है। देखो, काम करने का स्कोप हर जगह है, लेकिन अर्निंग थोड़ा कम कम बेशी चलता रहता है, ठीक है। तो आप टीयर 1 सिटीज़ में अगर आओगे, देखोगे कि अर्निंग वही 1.5 से 2 रेंज में हो जाएगा फॉर बिगिनर्स। आप 2 साल काम करो, 3 साल काम करो, तो धीरे धीरे वो बढ़ता रहेगा, ठीक है। और थोड़ा मेडिसिनल सब्जेक्ट में अगर आप जाओगे, रेडियोलॉजी, डर्माटोलॉजी, मेडिसिन, पेडियाट्रिक्स, इसमें थोड़ा ज़्यादा होगा, शायद 2 से 3, 2.5 से 3, 3.5 इस रेंज में ही होगा, ठीक है। तो एवरेज में ले लेता हूँ कि पीजी ख़त्म करने के बाद 2 से 3 लाख आप अर्न करते हो, ठीक है। तो the question is, are you happy Is it enough money earning 2 to 3 lakh per month? अगर आपका आंसर है yes, I am happy, I am satisfied, this money is enough for me, then big tick हो गया आपके पास। आप इस 2 लाख या 3 लाख को, मैं 2-3 लाख ही ले लेता हूँ, ठीक है, इस 3 लाख को कैसे आप बढ़ाओगे, कैसे 4 करोगे इन नेक्स्ट 1 और 2 इयर्स, उसके पीछे लग जाओ, स्किल्स एक्वायर करो हर सब्जेक्ट में, एक्टिव इनकम बढ़ाने के लिए आप कोशिश करो, ठीक है, यही आपका स्टेप्स है। And much more important step is grow your passive earning source, जो कि फाइनेंस से रिलेटेड है। हम डॉक्टर्स लोग ना फाइनेंशियल नॉलेज वाइज हम लोग चैलेंज्ड होते हैं, ठीक है, उतना नॉलेज नहीं होता है। हम खाली देखते हैं कि 10 रुपया अर्न करना is important, हम ये नहीं देखते 10 को कैसे 12 करते हैं, वो भी इम्पोर्टेंट है, वो हम भूल जाते हैं, ठीक है। तो ये गलती मैंने भी किया। इनिशियल ईयर्स में मुझे इन्वेस्टिंग का एसेट वर्सेस लायबिलिटी क्या होता है, इनमें डिफरेंस नहीं था। इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन के लिए वो जो जो महंगा महंगा चीज़ चाहिए तो उसमें मेरा प्लेजर आता था। तो right now I am towards this side of the river, जिसमें मैं एसेट पे ज़्यादा फोकस करता हूँ rather than liability. Active income के साथ साथ पैसिव इनकम को कैसे बढ़ाना है वो भी मैं सोचता हूँ, इन्वेस्टिंग करता हूँ, ये सब चीज़ मैं करता हूँ। तो आप अगर 2-3 लाख में अगर हैप्पी हो, आप वही एक्टिव इनकम बढ़ाओ, पैसिव इनकम के बारे में सोचना है, इन्वेस्टिंग करना है, यही सब करना है। अपना फाइनेंस को अच्छे से मैनेज करो, पर्सनल फाइनेंस सीखो पहले, किताब पढ़ो अच्छा फाइनेंस का, आप वीडियोस देख सकते हो, कोर्स ले सकते हो। ऐसे आप this money is good enough money. आप अगर 2-3 लाख रुपए पर महीने अर्न करते हो ना, you are already India का टॉप 5% पीपल में आते हो। एंड एक चीज़ मैं बोलता हूँ, अगर आप 1 लाख रुपए पर महीने SIP करते हो, ठीक है, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान जो होता है म्यूचुअल फंड में होता है, सब लोग जानता है, काइंड ऑफ लो रिस्क भी मैं बोलूँगा। देखो रिस्क फ्री तो कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं होता है, ये लो रिस्क इन्वेस्टमेंट है। ऐसे डायरेक्ट स्टॉक्स में नहीं है या बिटकॉइन में नहीं है या कुछ किसी स्टार्टअप में नहीं है जो कि बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है। Mutual fund is more or less stable if you invest for long period of time, ठीक है, 10 साल, 15 साल, 20 साल अगर आप इन्वेस्ट करते हो तब ये सेफ एसेट है। 1 लाख रुपए आप 3 लाख अगर कमाते हो, definitely you should invest at least 1 lakh in SIP, ठीक है। म्यूचुअल फंड SIP में अगर आप large cap, mid cap, small cap divide करके 1 लाख रुपए टोटल अगर आप SIP करते हो, अगर 10 साल करते हो, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, थोड़ा इधर उधर हो सकता है, आप SIP calculator में देख लेना। 10 साल अगर आप इन्वेस्ट करते हो ना, नियरली वो 2.83 लाख 3 करोड़ उस टाइप का money आता है। अगर आप 15 साल करते हो ना तो ये बढ़ के शायद 5 से 6 करोड़ के आसपास हो जाएगा। और अगर आप 20 साल महीने का अगर आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करते रहते हो टिल 20 इयर्स, आपके पोर्टफोलियो में money होगा नियरली 12 से 13 करोड़। देखो ये जो डिजिट मैंने बताया, मैंने चेक करके नहीं बताया, थोड़ा थोड़ा इधर उधर होगा तो प्लीज़ देख लेना। इसका मतलब हुआ कि आप 2 से 3 लाख अगर आप अर्न करते हो, then in next यही करते रहो, यही करते रहो, एक्टिव इनकम बढ़ाओ, पैसिव इनकम बढ़ाओ, ज़्यादा नहीं, खाली 1 लाख मैंने इन्वेस्ट करने के लिए बोला। 1 लाख को आप छोड़ दो, आप सोचो कि ये मेरा अर्निंग ही नहीं है, ऑटो SIP कर दो, चला जाएगा, आपका अकाउंट में आएगा तो ये गायब हो जाएगा, मतलब म्यूचुअल फंड में चला जाएगा। तो 20 साल अगर आप करते रहते हो ये, उसके बाद आपका 12 से 13 करोड़ रुपए होता है and you are financially independent. हम लोग ना इंस्टेंट रिच बनने के लिए हम देखते हैं कि 2 साल में कैसे हो जाता है, एक business खोला तो 6 महीने में चल बैठा वो, 1 साल में वो बूम हो गया। ऐसे नहीं होता है, स्लोली स्लोली हमें रीच होना है। अगर आपका माइंड अगर शांत रहता है ना, प्रोसेस पे बिलीव करता है, यही करते रहो, आप 20 साल में देखोगे कि एक छोटा पेड़ आप लगाया था, वो छोटा पेड़ धीरे धीरे बड़ा होते होते एक जायंट एक ट्री बन गया। आपका कॉर्पस इतना बड़ा हो गया कि आपको अब अगर काम नहीं भी करते हो तब चलेगा। मतलब 30 इयर्स में अगर आप जर्नी शुरू करते हो, 20 साल मतलब 50 हो गया, 50 की एज में you are totally financially independent अगर आप 1 लाख रुपए ओनली SIP करते हो। Now the second option, ये 2 से 3 lakh money is not enough for you, you are not happy earning 3 lakh per month. हो सकता है, ऑफकोर्स हो सकता है, it is your मर्जी। अगर 3 लाख पर महीने का अर्निंग करना is not enough for you, then what else left? Then I don't think any other profession, मैं खाली प्रोफेशन बोल रहा हूँ, बिगिनर्स के लिए 30 इयर्स एज में I don't think any other profession will give you 3 lakh per month earning. फिर से टॉप 5% जो है वो एक्सेप्शन को मैं साइड कर रहा हूँ। आप देखोगे कि किसी लॉयर है वो तो 10 लाख रुपए पर महीना कमाता है, या किसी इंजीनियर है वो तो 1.5 करोड़ का पैकेज लेके गया, तो वो लोग ना एक्सेप्शन होता है। लेकिन आप एवरेज देखो, इन जनरल एवरेज अर्निंग एक प्रोफेशन का क्या है देखो। I don't think any other profession will give you this much amount of money as a beginner. 30 years का एज में, 28 साल का या 30 इयर्स का एज में आपको दूसरा किसी प्रोफेशन इतना money नहीं देगा। Then कौन सा प्रोफेशन देगा आपको? First one is entrepreneurship, business.
If you are interested in business then please come, लेकिन आपको वो भी जानना है कि business का success rate is less, very less. 100 business में 10 business पैसा कमाता है, 10 में से 5 ठीक ठाक पैसा कमाता है और 1 से 2 बहुत पैसा कमाता है। तो business के लिए if you are willing to take that much amount of risk, if you have idea, if you have execution, if you have corpus also, क्योंकि business के लिए थोड़ा बहुत पैसा चाहिए, तो ये सब अगर चीज़ है then please come, enjoy the entrepreneurship journey. और सेकेंड ऑप्शन is आपको पब्लिक फिगर बनना पड़ेगा to be able to earn more than 3 lakh. मतलब आप 10 लाख कमाना चाहते हो, 15 लाख, 20 लाख, 1 करोड़ महीने में कमाना चाहते हो, तो बड़ा बड़ा ड्रीम है, कोई ख़राब नहीं है। Then you have to become a public figure. वो पब्लिक फिगर क्या हो सकता है? Easiest option is YouTube, Instagram, social media में इसमें कैरियर है, लेकिन इसका जो एल्गोरिदम है ना वो अलग है। It is different from being a doctor. There are lots of doctors जो लोग ठीक ठाक अर्निंग करता है यूट्यूब से, मिलियन सब्सक्राइबर है, तो वो लोग ठीक ठाक कमाता है, लेकिन उसका एल्गोरिदम अलग है। तो आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको फिर से वही रिस्क लेना पड़ेगा। 100 अगर लोग जर्नी शुरू करता है तो मुश्किल से 5-7 को सक्सेस मिलता है। तो अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो फिर से आओ। अदर पब्लिक फिगर क्या हो सकता है? Any other media professionals, singer, dancer, actor, sportsman, यही सब चीज़ जो पब्लिक फिगर है वो आपको हाई रिटर्न देगा, हाई अर्निंग देगा। सिंपल सा बात है, कोई मैजिक तो नहीं है उसमें, इसमें कुछ रॉकेट साइंस नहीं है। जिस आदमी को लाखों करोड़ों लोग जानता है तो उसको देखने के लिए या उसका प्रोडक्ट कंज्यूम करने के लिए people are willing to give some amount of money. तो ऐसे आप ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। एक बिग क्वेश्चन है कि how much amount of money is sufficient. महीने में मैं कितना पैसा कमाऊंगा तब सफिशिएंट होगा। देखो, किसी के लिए, एक स्टूडेंट के लिए जो doctor बनना चाहता है, वो अभी सोच रहा है कि भाई मेरा अगर 1 लाख अगर रुपए मैं महीने कमा लूँगा तो बहुत है। मेरा भी उस टाइप का ही नज़र था। एक MBBS student शायद उससे 2 से 3 गुना चाहेगा, या कोई 5 लाख 10 लाख, कुछ लिमिट ही नहीं है इसका। इन my opinion आपका जो महीने का एक्सपेंसेस है सब कुछ मिला के, आपका EMI अगर चलता है या रेंट है, खर्चा पानी, एवरीथिंग, महीने का एवरीथिंग इंक्लूड करके जो आपका एक्सपेंस है उसका 3 गुना अगर आपका अर्निंग है पर मंथ, मतलब सोच लो कि आपका महीने का एक्सपेंस 1 लाख रुपए, 3 लाख अगर आप अर्न करते हो then you are secured.
लेकिन 3 लाख is not luxurious earning. 5 times अगर आपका अर्निंग होता है, आपका मतलब 1 लाख इंटू 5 मतलब 5 लाख से अगर आपका अर्निंग होता है, then you are at the luxury level. अगर आपका एक्सपेंसेस बहुत कम है, 50,000 में अगर आप एक्सपेंस कर सकते हो, then वो नंबर घट जाएगा, तो आपका ऊपर ना जो बर्डन था वो चला जाएगा, तब नंबर एडजस्टेड हो जाएगा। मतलब 50,000 अगर आप सब कुछ मिला के आपका एक्सपेंसेस है, तब इसका 3 गुना मतलब 1.5 लाख आपका सिक्योरिटी हो गया। You will feel secured in 1.5 lakh. But इसका 5 गुना मतलब 2.5 लाख, अगर 2.5 लाख से ज़्यादा अगर आप अर्न करते हो, then you can feel luxurious. देखो ये फाइनेंस का कोई रूल नहीं है, ये मेरा व्यू है, मेरा ओपिनियन टुवर्ड्स money. मेरा अगर एक्सपेंसेस 1 लाख रुपए है, मैं this is imaginary by the way, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इससे कम भी हो सकता है। 1 लाख अगर है तो 5 लाख अगर मैं क्रॉस कर जाता हूँ, then this is luxury for me. अब दो कैटेगरी है कंसिडरिंग आप doctor प्रोफेशन में आना चाहते हो या नहीं। देखो फर्स्ट वन is आप एक रिच फैमिली से बिलोंग करते हो, आपका फैमिली में कोई बिजनेसमैन है या बहुत पैसा है, मतलब 5 लाख से ज़्यादा मैं ले लेता हूँ, आपका फैमिली का अर्निंग है, आपका बहुत एसेट है, करोड़ का कॉर्पस है आपका फैमिली में। Then if you are coming into medical to earn money, then शायद ये उतना अच्छा मतलब ऑप्शन नहीं है आपके लिए, क्योंकि ऑलरेडी आपका फैमिली में मम्मी पापा या फैमिली में कोई इतना अर्न करता है, आपका इतना एसेट है। सो 10 साल 15 साल देना to become a doctor just to earn money. देखो आप पैशन के लिए अगर आना चाहते हो, I just want to become a doctor, then okay, but money के लिए अगर आप doctor बनना चाहते हो, considering you are already rich, might not be a good option for you, क्योंकि आप 15 साल देने के बाद देखोगे कि वही आप आज के हिसाब के मैं बोल रहा हूँ कि 2 लाख 3 लाख ऐसे ही कमाओगे अगर आप ठीक ठाक ब्रांच में चला गया। अगर आप उतना टैलेंटेड नहीं हो या उतना हार्ड वर्किंग नहीं हो, अगर लोअर ब्रांच में अगर चले गए तो 1.5-2 लाख में आप रह जाओगे। फिर आप रिग्रेट करोगे कि भाई मेरे पास तो दो लाख अगर कमाना था तो मेरा फैमिली का इतना business था, मैं उसमें टाइम दे देता तो उससे ज़्यादा अर्न करता। तो ये सब फील होगा आपको। शायद आपके लिए दूसरा ऑप्शन है, हाई रिस्क ऑप्शन में आप जा सकते हो, high risk and high return also, उस टाइप का ऑप्शन में आप जा सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप अपर मिडिल, मिडिल और लोअर क्लास में बिलोंग करते हो, मतलब आपका फैमिली का अर्निंग मतलब मान लो कि 1 लाख से कम है अभी का मैं बता रहा हूँ, then आपके पास उतना ऑप्शंस नहीं है। आप दूसरा किसी प्रोफेशन पे जाओ तो उतना शायद money नहीं मिलेगा आपको। फिर से मैं वो टॉप 5% को मैं साइड में कर देता हूँ। तो money के लिए भी अगर आप आना चाहते हो then medical profession is good enough. आपका फैमिली अर्निंग अगर 50,000 होता है, टीयर 2 या टीयर 3 सिटीज़ में बिलोंग करते हो या आप विलेज से बिलोंग करते हो जहाँ अभी भी ऐसा है 20,000 30,000 किसी का फैमिली अर्निंग है, तो आपके लिए अगर आप रिच बनना चाहते हो then आपको यही प्रोफेशन पड़ा है। आपको आप doctor बनो, ठीक ठाक एक अर्निंग देगा, उसके बाद 10 साल 20 साल काम करो, इन्वेस्ट करते रहो, फिर पैसा जमेगा, then शायद आप business पे इन्वेस्ट कर सकते हो, आपका खुद का चैम्बर खोल सकते हो, आपका खुद का नर्सिंग होम, हॉस्पिटल, जो भी आप कर सकते हो। लेकिन उसके लिए सम अमाउंट ऑफ money इकट्ठा करना is important, ठीक है। आप मल्टीपल वीडियोस देखोगे कि जिसमें एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बोलता है कि मैं किसी के अंडर काम नहीं करूँगा, काम नहीं कर सकता, मैं मेरा business चलाने में ही मेरा, किसी के अंडर मैं काम नहीं कर सकता, मैं खाली business ही कर सकता हूँ। वही आदमी 10 साल किसी के अंडर काम करके आया, फिर पैसा जमाया, फिर अभी जो खुद का business हो गया तो बोल रहा है कि मैं किसी के अंडर नहीं काम करूँगा। अरे भाई, पिछले 5 साल 10 साल तो किसी के अंडर काम करके आया ना। So majority middle and lower middle family से जो लोग आता है ना, मैं उनको बोलूँगा कि इसका उसका बात मत सुनो, पहले तो काम करके पैसा इकट्ठा करो। business के लिए ना पैसा is very important. देखो, अगर आप खाली doctor बनना चाहते हो, पूरा ज़िंदगी बीइंग ए doctor आप बिता देना चाहते हो, is more than good enough. आपका पैसा कभी कभी प्रॉब्लम नहीं होगा, इज्जत का प्रॉब्लम नहीं होगा, आप एक सुकून सा एक लाइफ जी सकते हो। हाँ ठीक है, कभी थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाएगा वो अलग बात है, लेकिन this is life, कभी हाई होगा कभी लो होगा, लेकिन आपका लाइफ ठीक ठाक हो जाएगा। लेकिन आप business करना चाहते हो, बहुत पैसा कमाना चाहते हो, उसके लिए पहले आपको पैसा इकट्ठा करना पड़ेगा, आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा, then वो जो कॉर्पस जब बड़ा हो जाएगा then you can go into some high risk option, है ना। Now it's time to give my answer. Is it still worthy being a doctor in India? See, if you want to come into medical just for the sake of money, आप doctor बनना चाहते हो खाली पैसा को देख के ना, then last 5-10 minute मैंने जो डिस्कशन किया उसका क्राइटेरिया देखो, आंसर यस और नो होगा, आप खुद ढूंढ लोगे। लेकिन आप मेडिकल में आना चाहते हो, आप doctor बनना चाहते हो because you love being doctor, you love the profession, then please listen to me. See, majority of the students, they come into medical not thinking about money. They just come into medical just because they love the stream, love some subject. That is why they come. For example, in 2010, when I joined as a first year MBBS student, I came into medical just because I love the profession. I love the stream. I didn't have any idea why I chose medical. Just came into medical kind of casually मैं आ गया। मतलब क्या वजह था मैं मेडिकल में आया, मैं नहीं जानता हूँ। मुझे अच्छा लगता था, एक किसी से सुना कि ऐसा हेड टर्नर एक चीज़ है तो मैं आ गया। मुझे लगा कि भाई यही करना है, यही डिफ़िकल्ट चीज़ बोल रहे हैं लोग, तो यही को इसको क्रैक करना है बस, तो मैं चला आया। एंड इसको आप इनोसेंस भी कह सकते हो, एक नाइवनेस भी आप कह सकते हो। देखो, किसी को अगर आप प्यार करते हो ना, आप क्राइटेरियाज नहीं ढूंढते हो, आप जस्ट अच्छा लगता है तो आप प्यार करते हो बस। आप किसी को शादी करना चाहते हो तो आप क्राइटेरियाज नहीं ढूंढते हो। अगर प्यार नहीं है then आप क्राइटेरियाज ढूंढते हो कि अगर आप अरेंज मैरिज करोगे तो देखोगे कि कैसा है लड़की, कैसा है या लड़का कैसा है, कितना कमाता है, एटसेट्रा एटसेट्रा, वो सब आप देखते हो। लेकिन अगर आप प्यार करते हो ना, आप नहीं देखते हो कि लड़का कितना कमाता है, लड़की कितना कमाता है, उसका फैमिली में कौन है, कौन अच्छा है, कौन बुरा है, एटसेट्रा एटसेट्रा। जो क्राइटेरियाज है वो आप नहीं देखते हो। ये आपका इनोसेंस है। एक बार मैं मेडिकल में आ गया, फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर हुआ, hostel life, new friends, college life, नया नया सीनियर से मिलना, बैचमेट्स जूनियर से मिलना, इंटरेक्ट करना, वो अलग एक लाइफ था। उसको ना आप पैसा से आप खरीद नहीं सकते हो। आप जब मैं थर्ड ईयर फोर्थ ईयर हुआ ना, तो मेरे मन में आया कि मुझे radiologist बनना है। उस टाइम पे उतना बिलीव लेकिन नहीं था, मैं सच झूठ नहीं बोलूँगा, उतना बिलीव नहीं था कि मैं रेडियोलॉजी में आ पाऊँगा। लेकिन रेडियोलॉजी उस टाइम में, मतलब मैं 2013-14 का मैं बात कर रहा हूँ, उस टाइम पे thinking about radiology itself was big task. अभी सीट बढ़ गया तो it has become a bit easier, easier तो अभी भी नहीं है, अ बिट ईजियर, लेकिन उस टाइम पे ना डिफ़िकल्ट था। तो मैं सोचा कि मुझे radiologist बनना है।
और मैं ना जब अकेला होता था, मैं साइलेंटली यही मैं चैंट करता रहता था कि doctor Raman Sau MBBS MD radio diagnosis, doctor Raman Sau MBBS MD radio diagnosis, मेरे नाम का पीछे MD radio diagnosis का डिग्री होगा। ये मुझे इतना अच्छा लगता था, मतलब मैं आंख बंद करके विजुलाइज करता था कि मैं अगर जिस दिन मैं radiologist बन जाऊंगा ना, मतलब मेरा दुनिया का सब कुछ मेरा अचीव हो गया, ऐसे लगता था। बचपना भी था, ठीक है, 21-22 साल में इससे ज़्यादा कितना कितना मैच्योरिटी होगा, लेकिन ये एक नाइवनेस भी था। मैं रेडियोलॉजी में आया not looking about the criterias, कितना पैसा है, कैसा लाइफ है, PGC hectic है कि नहीं, night duties etcetera etcetera, AI etcetera etcetera, जो अभी डिस्कशन होता नहीं, ये सब देख के मैं नहीं आया था। मुझे अच्छा लगता था, मुझे गुड फील होता था, तो मैं आ गया। इसीलिए मैं ना आपको बोलना चाहता हूँ कि सब कुछ पैसा में डिटरमाइन नहीं होता है। जो जितना पैसा कमाता है वो उतना सक्सेसफुल है या उतना ज़्यादा हैप्पी है। आपसे अगर कोई 2 लाख ज़्यादा कमाता है तो वो ज़्यादा सक्सेसफुल हो गया, ज़्यादा हैप्पी हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। Happiness and success, knowledge, this things are not determined by money. Money is a separate world, ठीक है, money is important, लेकिन beyond some amount of money, I feel, this is my opinion, I might be completely wrong, beyond some amount of money, if you chase money, you will lose relationships, you will lose friends. आपके पास में ना लोग कम होता जाएगा। So focus on relationship, focus on feeling, आदमी पे इन्वेस्ट करो, एक गुड रिलेशनशिप बनाओ, फैमिली के साथ अच्छा रिश्ते बनाओ, फ्रेंड्स के साथ बनाओ। आपका अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है या हस्बैंड वाइफ जो भी है, उनके साथ रिश्ता और भी स्ट्रॉन्ग करो। इसमें रियल हैप्पीनेस, रियल सक्सेस छुपा है। एंड इन डूइंग सो आप अर्न करोगे ठीक ठाक। सी 95% में होता है ना, अगर आप इंटरनली हैप्पी हो, internally you feel successful, तब आप इनवेरिएबली पैसा अच्छा कमाओगे। सो यंग स्टूडेंट्स को मैं बोलना चाहता हूँ, आप प्यार करके इस प्रोफेशन पे आओ, आप प्यार करके किसी पर्टिकुलर स्ट्रीम पे जाओ। Eventually you will do wonders. If you love something, you love, you feel happy, you feel satisfied about what you do, then invariably you will do wonders in that particular subject or particular stream, and you will end up earning much more money than the ones who chase money. Three Idiots में एक डायलॉग था ना कि कामयाब नहीं काबिल बनो, सक्सेस आपका पीछे झक मार के आएगा। यही चीज़ मैं अभी भी बोलना चाहता हूँ। Is it still worthy being a doctor? Yes, it is. I'll meet you in my next video. Till then, take care. And if you like this video, then you can share this video and subscribe to my channel. Take care.